आम तोर पर आप लोगों को किस तरह की सजा देती हैं? पहले ही काफी सजा दी जा चुकी है, यह ना? पहले ही काफी कुछ हो चुका है, चिलाना, चिड़ चिड़ाना, बात ना करना, हर चीज हो चुकी है. तो आप और कौन सी सजा देना चाहती हैं? आपके दिक्कत यह है कि दूसरी तरफ कोई पच्चतावा नहीं है. दूसरी तरफ कोई पच्चतावा नहीं है, क्योंकि लोग वो कर रहे हैं, जो वो करना चाहते हैं. वो नहीं, जो आप चाहते हैं कि वो करें. हमेशा और वो सकता है कि वो आपके हित में न हो लेकिन वो जो करना चाहते हैं वो कर रहे हैं ये सही है या गलत मैं इसकी नैतिक्ता में नहीं जा रहा हूं मैं चाहता हूं कि आप इस थिती को ठीक से समझे कोई इंसान वो कर रहा है अब आपके हिसाब से उससे सजा मिलनी चाहिए शायद उन्होंने कोई कानून नहीं तोड़ा है वरना उन्हें वैसे भी सजा मिल जाएगी वो दो लोगों के बीच की समझ को तोड़ रहे हैं शायद आपने आपसी समझ को गलत समझा आप मानती थीं कि ये समझ बिलकुल स्थाई है ऐसा नहीं है मानफता के इतिहास में कहीं भी या आज या भविश्व में इंसानी रिष्टे कभी भी स्थाई नहीं रहेंगे हाला कि हर इंसान हर इंसान जो थोड़ा सा रोमैंटिक बनता है मान लेता है कि ये रिष्टा हमेशा के लिए एक सा रहने वाला है ऐसी कोई चीज नहीं होती रिष्टे में बदलाव होता रहता है हमेशा आपको इसे हर दिन निभाना होता है एक दिन अगर आपने इसे ठीक से नहीं चलाया है तो ये कहीं और जा सकता है आया ना? नहीं, कृपिया इसे वैसे ही देखिये, जैसा ये है आपको इसे ठीक से चलाना होगा नहीं, मैं अपनी पूरी कोशिश कर रही हूं जाहर है कि दूसरे को लगता है कि आपकी पूरी कोशिश उनके लिए काफी नहीं है मैं चाहता हूँ कि आप इसके साथ समझोता करें ये इस बारे में नहीं है मैं ये नहीं कह रहा कि वो जो कर रहे हैं वो सही है या गलत ये मेरे कहने की चीज नहीं है मैं बस इतना कह रहा हूँ कि लोग सदियों से ऐसे ही पेश आते रहे हैं और अब भी हैं मैं कहा रहा हूँ कि सबसे पहले आपको ये समझना होगा, कि रिष्टे कभी भी एक से नहीं होते, कुछ चीजें बदलती रहेंगी, आपको कर्तब करते रहना होगा, अगर आप पांच गिंदों से कर्तब कर रहे हैं, तो कभी-कभी एक गिर जाएगी, इसके लिए काफी हु पादिशुदा हैं, क्या ये हुनर और ध्यान नहीं मांगती? अगर आप ध्यान नहीं देते, तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है, इस पर बहुत ध्यान देना पड़ता है, है ना? अभी-अभी किसे ने मुझे यॉरप के एक देश से फोन किया, सद्गुरू मैं बस घर के काम कर रही हूँ, मुझे आकर बचाईए, मुझे यहां से अपने आश्रम ले जाईए, मैं बस घर के काम कर रही हूँ, वो बरतन वगरेद हो रही है, वो बहुत अमीर है, लेकिन उसके चार बच्चे हैं, तो हर समय कोई ना कोई काम करने को रहत है अंतहीन तरीके से और आज काम वाली नहीं आई तो आपको बर्तन धोने पड़ेंगे चार बच्चे हैं आपको बर्तन धोने पड़ेंगे और सारे काम करने पड़ेंगे तो मैं ये कह रहा हूँ, आपको ये समझना होगा, कि रिष्टा एक परिवर्तन शील हकीकत है, ये स्थाई हकीकत नहीं है अगर आप एक स्थाई रिष्टा चाहते हैं, तो आपको मरे हुए लोगों से रिष्टे बनाने चाहिए यही कारण है, कि ज्यादतर लोग भगवान को चुनते हैं, क्योंकि वो रिष्टा स्थाई होता है आप जैसे चाहें इसे संभाल सकते हैं, अगर आपने उनके बारे में दस दिन तक नहीं सोचा और ग्यारवें दिन आप उनके बारे में सोचते हैं, वो फिर भी वही होंगे आप ऐसे अपने पती या पत्नी या किसी और के साथ कीजिए, तब कुछ और होगा आप कहीं चले गए, व्यस्त हो गए, भगवान को तीन साल तक भूल गए, आप फिर सोच सकते हैं, तब भी वही होंगे तो अगर आप स्थाई रिष्टा चाहते हैं, तो आप आपको इंसानों को नहीं चुनना चाहिए इंसानी रिष्टे परिवर्तन शील हैं, इस पर बहुत ध्यान देना पड़ता है तो इसी लिए कुछ लोग अपने जीवन में ये तै करते हैं, कि ऐसी चीजों को संभालने के लिए उनके पास समय और शक्ती नहीं है तो वो दूसरा रास्ता अपनाते हैं जहां ऐसा कोई बंधन नहीं होता, वो अपनी आखे बंद कर लेते हैं और अपने में मगने रहते हैं वो ये परवा नहीं करते कि उनके आसपास कौन है या क्या है, तो आप ऐसा नहीं कर सकते तो मेरे ख्याल से सबसे अच्छा होगा, किसी को सजा देने की कोशिश में आप सिर्फ खुद कोई सजा देंगे वो जो चाहते हैं वो कर रहे हैं, बहतर ये होगा, कि आप ये देखिए, कि आप अपने जीवन से वाकई क्या चाहती हैं आपको उनके साथ प्रतिक्रिया करने और उनके जैसी बेवकूफी भरी चीजे करने की जरूरत नहीं है आपको बस बैठ कर इस पर गौर करना होगा, जब आपके भ्रहम तूट जाते हैं अभी आपके भ्रहम तूट गएं, ये बहुत अच्छी बात है अगर आपके भ्रहम तूट गए हैं, तो इसका मतलब है कि जीवन आपको हकीकत के करीब ला रहा है तो ये आपके लिए एक मौका है बैठ कर ये देखने का कि मेरे जीवन की प्रकृति क्या है देखे, जीवन का ये अंश, जीवन का एक संपूर्ण अंश है, है की नहीं? क्या ये आधा जीवन है? आप आधा जीवन है या पूरा जीवन? पूरा जीवन तो फिर ये इतना अधूरा क्यों महसूस करता है कि इसे एक दूसरे इंसान की जरूरत होती है इस जीवन को भरने के लिए ऐसा क्यों है? इस पर गौर करने का यही मौका है, है ना? अगर यह पूरा जीवन है, तो यह अपने आप में संपूर्ण है. लेकिन अभी आपने इस इस तरह से बना दिया है, कि यह उसके और उसके और उसके बिना नहीं रह सकता. तो कहीं न कहीं, यह एक अधूरा जीवन है, यह कम से कम इसको अपनी प्रकृति की पूर्णता का एहसास नहीं हुआ है, है ना? यह जीवन का एक संपूर्ण अंश है, जो स्रिष्टा और स्रिष्टी दोनों से भरा हुआ है. एक अधूर्ण जोड़ी, जब जीवन आपके दर्वाजे पर इस तरह दस्तक दे रहा है, यह अपने भीतर, गहराई से देखने का समय है, न कि किसी दूसरे के साथ प्रतिक्रिया करने और उन्हें सबक सिखाने का. किसी दूसरे को सजा देने से आपका जीवन रुपांतरित नहीं होने वाला, यह आपके जीवन को किसी भी तरह से सुन्दर नहीं बनाने वाला. आपको दो दिनों के लिए एक घटिया संतोश मिलेगा, उसके बाद आप उसके लिए भी अपरादबोध मैसूस करेंगी. वाकई, कोई आपको यह हैसास दिला रहा है, कि यह सब चीजें कितनी नाजुक हैं, वो आपको धोका दे सकते हैं, वो भाग सकते हैं, वो तलाग दे सकते हैं, या वो मर सकते हैं, है ना? अगर वो मर जाते हैं, तब आप यह नहीं सोचेंगे कि उसमें मुझे धोका दिया क्या आप सोचेंगे? नहीं, लेकिन चाहे जो हो, आपको वंचित किया गया, है न? मैत्वपूर्ण बात यह है कि आप किसी चीज से वंचित हो गई है उसने ये कैसे किया, सवाल ये नहीं है चाहे मौत से, या तलाग से, या धोके से, या आप इसे जो भी कहें पर मूल रूप से आप वंचित हो गई आपको सिर्फ इसलिय वंचित किया जा सकता है क्योंकि आप ये विश्वास करने के भ्रहम में हैं कि ये एक अधूरा जीवन है और इसे कहीं से दूसरे आधे इससे की जरूरत है नहीं, ये एक संपूर्ण जीवन है अगर आप एक संपूर्ण जीवन के रूप में विक्सित हुए हैं तो आप देखेंगे कि रिष्टे बिलको ललक प्रकृती के होंगे तब ये साथ आने और साजह करने जैसा ज्यादा होगा न कि निचोडने जैसा इसे रूपांतरित होना होगा अगर रिष्टे को रूपांतरित होना है तो आपको रूपांतरित होना होगा ये एक जबरदस्त मौका है जो किसी ने आपको दिया है ये कहना बंद कीजिए कि किसीने मुझे धोका दिया है बस ये कहिए कि मुझे कोई भ्रहम की अवस्था से परम सत्य की ओर्ध हकेल रहा है हमें उस व्यक्ति को धन्यवाद देना चाहिए आपको तो कृतग्य होना चाहिए आपको भ्रहम में रखने के बजाए आपको अपने जीवन में या जीवन भर भ्रह्म में रखने के बजाए उसने इतनी जल्दी आपको इसका हैसास दिला दिया वरना इसे आप अपनी मौत के समय ही जानेंगे हाँ जब आप मरने वाली होंगी मुझे डर लग रहा है तुम मेरे साथ क्यों नहीं आते वो कहेंगे नहीं तो आखरी पल में जानने से बहतर है इसे अभी जान लेना